हेलो बच्चे, आज हम डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर 6। तो देखिए what is the question. Question है express the following as the sum of two odd primes. जो भी ये नंबर गिवन है हमने बताना है कि ऐसे टू हमने ऑड प्राइम नंबर्स लेने हैं जिनको प्लस करके ये वाले नंबर हमारे पास आए। ठीक है, तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। चलिए हम सबसे पहले लेते हैं 44, क्योंकि ए पे यही गिवन है। तो सबसे पहले प्राइम नंबर हमने ऑड वाला ही लेना है, तो 2 तो हम ले नहीं सकते, ठीक है, तो हम 3 से स्टार्ट कर लेते हैं। चलिए हम एक नंबर ले लिया 3 जो कि ऑड प्राइम है। तो अगर आप 44 में से 3 माइनस कर दोगे तो कितना बच गया यहाँ पे, 41 बच गया ना। तो आप देखो कि 41 क्या हमारे पास प्राइम नंबर है? यस, 41 हमारे पास प्राइम नंबर है। तो यही आपके दो ऐसे ऑड प्राइम हैं जो मिलके बना रहे हैं 44। तो बेटा ऐसे और भी कोई टू नंबर हो सकते हैं जो मिलके 44 बनाए, ये नहीं है कि सिर्फ यही एक सेट है, ऐसे आप कोई भी और सेट भी बना सकते हो। ठीक है, ऐसा कोई इम्पॉर्टेंट नहीं है कि यही आपने दो नंबर लिखने हैं। ऐसे आपके जितने भी प्राइम नंबर हैं उनमें से कोई भी टू नंबर लो, ऑड होने चाहिए और उनका प्लस 44 होना चाहिए। ठीक है, तो ऐसे एक पेयर तो ये बता दिया मैंने आपको। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 36। तो 36 को बनाने के लिए चलिए शुरू करते हैं, 3 से स्टार्ट कर लेते हैं। पहले हम 3 ले लेंगे, तो 36 में से जैसे ही 3 निकला तो कितने बच गए, 33 बच गए ना। तो चलो अगर हम यहाँ पे 33 करते हैं तो 33 is not a prime number, तो ये वाला सेट तो बिल्कुल गलत हो गया, तो ये वाला नहीं चलेगा यहाँ पे। तो नेक्स्ट प्राइम नंबर लेके देखते हैं। नेक्स्ट प्राइम नंबर है हमारे पास 5। ठीक है, 5 है तो 36 में से जैसे ही 5 निकला तो कितने नंबर बच गए, 31। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम 31 लिखेंगे, क्या ये दो हमारे पास प्राइम नंबर है? ये दोनों ही प्राइम नंबर है और ये दोनों ही ऑड है, तो ये वाला सेट यहाँ पे क्या है, चल सकता है। तो यहाँ पे ऐसे 2 नंबर आ गए हमारे पास। उसके बाद चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा 24। तो 24 चलिए शुरू करते हैं। अगर हम 3 लेते हैं, ठीक है, 3 ले लिया तो 4 में से जैसे ही 3 निकला तो कितने बच गए, 21। But 21 is not a prime number, तो ये वाला सेट भी नहीं चलेगा यहाँ पे, ये गलत बन गया। चलिए हम नेक्स्ट प्राइम नंबर लेके देखते हैं। नेक्स्ट प्राइम नंबर है बेटा हमारे पास 5। ठीक है, 5 ले लिया हमने नेक्स्ट प्राइम नंबर। 24 में से 5 यहाँ पे आ गया तो कितने बचे, 19 बच के पीछे। तो क्या ये दो प्राइम नंबर हैं? यस, ये दोनों ही प्राइम नंबर है, दोनों ही ऑड नंबर है, तो ये वाला सेट यहाँ पे चल सकता है। क्लियर। तो नेक्स्ट आ गया बेटे 18।
तो चलिए अब 18 को देखते हैं। शुरू करेंगे सेम वही 3 से मैंने शुरू किया है। 3, 18 में से 3 निकल गया है तो कितने नंबर बच गए वहाँ पे 15। तो 15 is not a prime number, तो ये गलत सेट बन गया। चले नेक्स्ट प्राइम नंबर लेके देखते हैं 5। सॉरी, जैसे हम 18 में से यहाँ पे 5 लिख दिया तो कितने बच गए पीछे, तो पीछे बच गए 13, है कि नहीं, पीछे बच गए 13। तो ये बात बन गई बिल्कुल सही। तो दोनों ही हमारे पास ऑड प्राइम्स हैं, तो ये बन गया इसका आंसर। तो बेटे मैं बार बार बोल रही हूँ कि ऐसे आप कोई भी 2 प्राइम ले सकते हो, उनको प्लस कर सकते हो, आपको बनाने यही नंबर है, ठीक है। ऐसा कोई ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ आपने यही वाले सेट लिखने हैं। क्लियर?